हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? चलिए आज बनाते हैं बहुत ही स्पेशल चीज़, mathri. घर के सामानों से बन जाता है ये, बहुत ही क्रिस्पी, खाने में बहुत ही ज़ोरदार यमी लगता है और चाय के साथ तो ये मिल जाए तो बहुत ही अच्छा और टेस्टी लगता है। तो क्यों ना हम घर पे बनाएं एकदम Halwai जैसे एकदम खस्ता mathri. तो ये देखिए हमारा mathri बन के तैयार हो गया है, बहुत ही क्रिस्पी बना है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या-क्या चाहिए और कितनी आसानी से बन जाएगा। ये देखिए हमारी छोटी ही छोटी mathri बनके तैयार हुई है और थोड़े ही मैदे में ढेर सारा। अब हमने लिया है एक छन्नी बड़ा बर्तन, उसमें डालेंगे करीब ढाई कटोरी मैदा और इसको अच्छे से छान लेंगे। छानना बहुत ज़रूरी है। तो टोटल हमारा ढाई कटोरी हो गया है और इसमें से हम क्या करेंगे, थोड़ा सा मैदा निकाल लेंगे, दो मुट्ठी के करीब। जितना हमने मैदा निकाला है सेम उतना ही हमने सूजी डाला है उसकी जगह। तो आप चाहें तो दो कटोरी ये और आधा कटोरी सूजी भी डाल सकते हैं। साथ में हमने डाला है मंगरेल और अजवाइन और स्वाद अनुसार नमक। इन सबको बहुत अच्छे से मिला लेंगे पहले। और कसूरी मेथी, कसूरी मेथी को हमने भिगो के रखा था आधे घंटे पहले, तो कसूरी मेथी का क्रिस्पी हम बनाएंगे। और मीठा सोडा थोड़ा सा हमने डाल दिया है जिससे और भी क्रिस्पी बने। अब डालेंगे उसी कटोरी से आधा कटोरी घी। घी को हमने हल्का सा गरम कर लिया है और इसको डालना बहुत ज़रूरी है, इसी से मोयन बहुत ही अच्छा आता है। और जब कट तोड़ेंगे उसको ना तो बहुत ही क्रिस्पी लगेगा और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। अब इसको हाथों की सहायता से अच्छे से मैश करते हुए मोयन डालेंगे। तो इसको कहते हैं कि इसको मैश करते हैं जब तो mathri में, मैदे में तो बहुत ही अच्छा क्रिस्पी बनता है। तो ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए हाथों की सहायता से हमने कर दिया है इसको। दोनों हाथों की हथेली पे रख के इस तरीके से रब कर दीजिए ताकि ये घी और मैदा बहुत ही अच्छे से आपस में मिलजुल जाए। ये बहुत ज़रूरी है।
अब चलिए ये हो गया है। अब डालते हैं कसूरी मेथी को। इसको अच्छे से पहले मिला लेंगे। देखिए हमारा मुट्ठी बनने लगा तो इसका मतलब हमारा मोयन परफेक्ट है। अब इसको भी मिला के अच्छे से मिला लेते हैं। मेरा वीडियो दोस्तों अच्छा लग रहा है तो लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर कर दिया करिए। और साथ में जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें। इस कसूरी मेथी को भी बहुत ही अच्छे से मिलाना बहुत ज़रूरी है ताकि पूरे आटे में अच्छे से मिलजुल जाए। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के सख्त आटा गूँथ लेंगे। पानी ध्यान रहे बहुत ही थोड़ा-थोड़ा डालिएगा, नहीं ज़रा भी अगर पानी ज़्यादा हो जाएगा तो आटा मुलायम हो जाएगा, तो आपका क्रिस्पी मठरी नहीं बनेगा। तो ये स्टेप ध्यान रखिए। अब ये देखिए हमारा एकदम सख्त आटा बनके तैयार हो गया और काफ़ी जितना टाइट लगाएंगे उतना ही मठरी बहुत अच्छा बनेगा। अब हम इसको एक पॉलीथीन में करके रख देंगे कम से कम आधा घंटा के लिए। फिर उसको लोई बनाएंगे और बेलेंगे। अब इसको ढक के रख देते हैं। अब इधर हमारा आधा घंटा हो गया। अब चौके की हेल्प से हम इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। पहले बहुत ज़्यादा मैश करने की ज़रूरत नहीं है, बस अच्छे से मिला लेंगे। अब लोई बना बना के थोड़े थोड़े छोटे छोटे कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से छोटे छोटे कट कर लेंगे। अब इसको दबा के रख लेंगे ताकि बेलने में हमें आसानी हो। तो पूरा लोई हमारा तैयार हो गया इधर। अब छोटे छोटे लोई बना बना के तैयार कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने बेल लिया है। इसमें ज़रूरी नहीं है कि गोला शेप ही आए, क्योंकि हमारा आटा बहुत सख्त है तो थोड़ा-थोड़ा किनारा ऐसे रहता ही है। मार्केट में देखिए बिल्कुल ऐसे ही रहता है। तो ये दोस्तों बहुत ही अच्छा और टेस्टी मठरी बनके तैयार होता है। आप ज़रूर इसको घर पे ट्राई करिएगा। अब हमने डाल दिया है ऑयल और एकदम धीमी आंच पे ही इसको फ्राई करेंगे ताकि ये हमारा क्रिस्प बना रहे, क्रिस्पी खूब रहे। तेज़ आंच पे करने पे ऊपर से तो सिक जाएगा लेकिन अंदर नहीं सिकेगा, तो ये बात को ध्यान रखना पड़ेगा। तो धीमी धीमी आंच पे देखिए हमने तल लिया है। ये बहुत ही अच्छा होके तैयार हो गया है। अब चलिए इसको निकाल लेते हैं। तो पूरा mathri इसी तरीके से बना के तैयार करेंगे। तो इधर देखिए हमारा पूरा mathri बन के तैयार हो गया दोस्तों। कितना अच्छा लग रहा है ना, एकदम मार्केट के जैसे बना है। इसको बनाइए, खाइए और इंजॉय करिए। साथ ही में हमने डाला है चाट मसाला। जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए तभी चाट मसाला डालिएगा, गरम में बिल्कुल ना डालिएगा। तो इससे क्या होता है कि ऊपर से जब मसाला पड़ा रहता है ना तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो और हमने डाल दिया है थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर ताकि और चटपटा बन जाए और तीखा भी बढ़ जाए इसमें, क्योंकि इसमें कोई मिर्च तो पड़ा नहीं है तो ऊपर से हमने डाल दिया है। हमारे यहाँ सब खूब चटपटा mathri खाते हैं। तो ये देखिए हमने तोड़ के भी दिखा दिया है, कितना क्रिस्पी बना है ना। इस तरीके से आप ज़रूर बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। सारा mathri हमारा बनके तैयार हुआ है। उस ढाई कटोरी आटे में इतना सारा mathri बनके तैयार हो गया है। वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों।